हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 54 पर एक और नए टॉपिक के साथ। लिंक लिस्ट हमने लास्ट के 10 वीडियोस में कंप्लीट अच्छे से कर ली है, बहुत सारा होमवर्क भी आपको दे दिया, कंप्लीट करके लाएं। अब बात करने वाले अगले टॉपिक की, जिसका नाम है, इसका नाम है Stack. क्या होता है Stack? शुरुआत होगी यहाँ से कि भैया Stack होता क्या है, व्हाट इज Stack, इसको समझते हैं। हम सारे के सारे बच्चे या बच्चियां शादी में ज़रूर गए हैं। शादी में क्या होता है यार, बहुत सारी प्लेट्स होती है ना, ऐसी प्लेट पड़ी है, एक प्लेट ऐसी पड़ी है, ये थाली सी लग रही है बट ये प्लेट मान के चलो। फिर उसके ऊपर एक और प्लेट होती है, उसके ऊपर एक और प्लेट होती है, उसके ऊपर एक और प्लेट होती है, उसके ऊपर एक और प्लेट। मिडिल क्लास शादियाँ ऐसी होती है, उसके अंदर से बहुत सारी प्लेट्स पड़ी होती है। और फिर प्लेट लेने के बाद आप आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कुछ कुछ ही आपके वेसल्स होते हैं जिनमें से आप अपना ये पनीर, छोले और ये चावल वगैरह वगैरह ले लेते हैं इस प्लेट के अंदर, ठीक है। जो मुद्दे की बात है वो सारी की सारी यहाँ पे यार, इन प्लेट्स में। ये प्लेट किस प्रकार पड़ी होती है? सबसे पहले जो प्लेट रखी गई होगी वो ये वाली रखी गई होगी, उसके बाद ये रखी गई होगी, उसके बाद ये रखी गई होगी, उसके बाद ये रखी होगी, उसके बाद ये रखी होगी। बट जब आप लेते हैं, जब आप पिक कर रहे होते हैं, तो आप पहले ये वाली प्लेट उठाएंगे, ये उठ जाएगी, फिर आप ये वाली प्लेट उठाएंगे, फिर ये वाली प्लेट उठाएंगे। तो बेसिकली मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं यहाँ पे एक स्पेसिफिक ऑर्डर की बात कर रहा हूँ जिसका नाम है लीफो। क्या मतलब है इस बात का? इसका मतलब है लास्ट इन फर्स्ट आउट, यानी जो लास्ट में डला होगा वो सबसे पहले बाहर आएगा, जो लास्ट में डला होगा वो सबसे पहले बाहर आएगा। इन शॉर्ट, Stack एक ऐसे प्रकार का डेटा स्ट्रक्चर है, Stack एक ऐसे प्रकार का डेटा स्ट्रक्चर है जिसमें जो भी चीज सबसे लास्ट में डलेगी वो सबसे पहले बाहर आएगी। इन शॉर्ट एग्जांपल अगर मुझे आपको दर्शाना हो तो Stack के बारे में ऑलरेडी हमने आपको बता रखा है, जब फंक्शन कॉल Stack के बारे में हम पढ़ते थे, रिकर्जन में आपको समझाया था, तो आप पढ़ चुके हैं Stack के बारे में, ऐसे कोई नई चीज़ नहीं आपके लिए। तो हम बोल सकते हैं कि यार ये एक आपका Stack है, ठीक है, ये आपका Stack हो गया। मैंने बोला जी ये एक Stack है, इसके अंदर आपने कुछ वस्तुएं डाली, कुछ भी प्रकार का डेटा हो सकता है, किसी भी प्रकार का। तो मैंने क्या बोला कि यार यहाँ पे ना मैंने पहले वन डाल दिया, ठीक है, फिर मैंने इसमें टू डाल दिया, ठीक है, यानी पहले वन आया, फिर टू आया, फिर मैंने थ्री डाल दिया, बहुत बढ़िया, फिर मैंने फोर डाल दिया। तो इस प्रकार से मैंने ये चीज़ इसमें इंसर्ट की थी। तो इसमें इंसर्ट करने को मैं क्या बोलता हूँ, पुश ऑपरेशन बोलता हूँ यार, कि मैंने इसमें ये चीज़ें पुश करी है। तो पहले मैंने वन पुश करा, फिर मैंने टू पुश करा, फिर मैंने थ्री पुश करा, फिर मैंने फोर पुश कर दिया, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार अगर मैं रिमूव करना चाहूँ, अगर मैं चाहूँ कि इसमें से मैं निकाल लूँ, लेट से अब यहाँ पे ये चार एलिमेंट पड़े हैं, अब अगर मैं बोलूँ रिमूव करना है, रिमूव को यहाँ पे मैं पॉप ऑपरेशन बोलता हूँ कि पॉप करना चाहता हूँ मैं Stack से, तो क्या होगा, जो सबसे ऊपर है या जो सबसे लास्ट में इंसर्ट हुआ है ये वाला एलिमेंट, वो पहले रिमूव होगा। तो आपका सबसे पहले फोर आ गया, अब यानी ये हट चुका है, अब यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं पड़ा हुआ। इसके बाद आप दोबारा बोलो कि मुझे दोबारा पॉप करना है, तो आपका थ्री निकलेगा, उसके बाद आप बोलो दोबारा कि अब मुझे फिर दोबारा पॉप करना है, फिर आपका टू निकलेगा। आप बोलोगे अब मुझे फिर से पॉप करना है, फिर आपका वन निकलेगा। तो इन शॉर्ट आपने इंसर्ट कैसे किया था? इंसर्ट किया था यार वन टू थ्री फोर, और आप पॉप जब करते हैं, रिमूव करते हैं तो कैसे डेटा आ रहा है? Four three two one. That's why मैं इसको बोलता हूँ कि यार ये लीफो लीफो ऑर्डर मानने वाला डेटा स्ट्रक्चर है कि जो भी लास्ट में जाएगा, जैसे लास्ट में फोर गया, वो सबसे पहले यानी फर्स्ट सबसे पहले पॉप होता है। तो आपने पुश ऑपरेशन के बारे में सीख लिया, पॉप ऑपरेशन के बारे में सीख लिया, और भी चीजें हम सीखते हैं, उनको कंटिन्यू करने से पहले एक बार फटाफट शाउट आउट देते हैं अपने स्पॉन्सर्स को, ठीक है।
Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, कोर सब्जेक्ट OS DBMS वगैरह पढ़ लूँ, मैं यार DSA कर लूँ, जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
तो हमने दो ऑपरेशन सीख लिया Stack के बारे में। अगर हम बात करते हैं तो हमें पता लग गया यार ये ऐसे प्रकार का एक डेटा स्ट्रक्चर है जो कि लीफो ऑर्डर मेंटेन करता है, लीफो ऑर्डर फुलफिल करता है कि यार मेरे Stack में जो भी सबसे लास्ट में जाएगा वो सबसे पहले बाहर निकलेगा। जैसे मैंने प्लेट वाला एग्जांपल दिया कि ये अगर कुछ कुछ प्लेट्स पड़ी हुई हैं तो आप हमेशा रखोगे इस प्रकार, पहले मैंने ये प्लेट रखी होगी, फिर ये रखी होगी, फिर ये रखी होगी, ये रखी होगी, बट अगर मैं लेने जाऊंगा सबसे पहले ये वाली प्लेट उठानी पड़ेगी, फिर उसके बाद मैं ये वाली प्लेट उठाऊंगा, उसके बाद मैं ये वाली प्लेट उठाऊंगा, इस प्रकार चीज़ें चलने वाली हैं। अगर मैं Operations की बात करूं कि यार कौन कौन से फंक्शंस मेरे पास अवेलेबल हैं Stack के केस में, तो मैंने पुश ऑपरेशन डिस्कस कर लिया कि मैं इंसर्ट किस प्रकार करता हूँ, इंसर्ट किस प्रकार करता हूँ। फिर मैंने आपसे पॉप ऑपरेशन डिस्कस कर लिया कि मैं रिमूव किस प्रकार करता हूँ, रिमूव किस प्रकार करता हूँ, है ना। इसी प्रकार एक और ऑपरेशन मेरे पास है पीक। पीक का क्या मतलब है? लेट से मेरे Stack की जो स्टेट है वो इस प्रकार है कि इसमें तीन एलिमेंट पड़े हुए हैं इस टाइम पे, इसके अंदर तीन एलिमेंट पड़े हैं थ्री फाइव नाइन। तो पीक वाले फंक्शन से जो भी सबसे टॉप पे पड़ा है, मान लो कि ये Stack मेरे सामने पड़ा हुआ है इस प्रकार का और मैं इसमें ऊपर से देख रहा हूँ, तो ऊपर में सबसे ऊपर से अगर मैं यहाँ से देखूँ, लेट से मैं यहाँ से अगर देख रहा हूँ तो मुझे कौन सा एलिमेंट दिखेगा, तो मुझे नाइन दिखेगा। तो पीक का मतलब है कि मुझे टॉप एलिमेंट मिल जाएगा, कि मैं टॉप एलिमेंट को देख पाऊंगा कि टॉप एलिमेंट क्या है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये समझ में आ चुका है। अगर मैं बोलूँ मेरे पास एक और फंक्शन है जो कि बताता है कि यार Stack एम्प्टी है कि नहीं है, इज एम्प्टी, एग्जैक्ट नेम देखते हैं क्या होता है। तो मैं इस डॉक्यूमेंटेशन में जा सकता हूँ C P P reference dot com, और यहाँ पे जाकर मैंने देखा कि यार Stack क्या है, मुझे डेफिनेशंस मिल गई, मुझे पैरामीटर्स मिल गए, मुझे कुछ कुछ फंक्शंस मिल गए। ये देखो किस प्रकार चीज़ें मैं एक्सेस कर सकता हूँ कि यार अगर मैं पुश करना चाहता हूँ तो ये रहा पुश फंक्शन, ये रहा पॉप फंक्शन, एम्प्टी मुझे चेक करना है तो ये एम्प्टी वाला फंक्शन चेक कर सकता हूँ, तो इज एम्प्टी नहीं है, ये एम्प्टी वाला है सिर्फ। तो इन शॉर्ट लेट से मैंने एक Stack क्रिएट कर लिया। अगर मैं एस टी एल की बात करूँ, स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी की बात करूँ, एक Stack की क्रिएशन किस प्रकार होती है। मैं कहता हूँ यार बहुत आसान है। मैंने कहा कि बहुत आसान है, मैंने बोला Stack बना दो, फिर मुझे बताना है किस टाइप का बनाना है। मैंने बोला इंट टाइप का डेटा होगा इसके अंदर, इसका नाम रख दिया, इसका नाम क्या रख दिया मैंने, एस। तो मैंने एक Stack इस प्रकार क्रिएट कर लिया, ठीक है। फिर मैंने बोला कि मैं पुश करना चाहता हूँ, कोई पुश ऑपरेशन करना चाहता हूँ, तो मैंने बोला एस डॉट पुश और इसके अंदर मैंने अपना डेटा डाल दिया कि मैं इसमें टू पुश करना चाहता हूँ। बहुत बढ़िया। इसी प्रकार मैंने पॉप करने का बोला तो मैं कैसे पॉप करूँगा, एस डॉट पॉप, मैंने पॉप कर दिया। इस प्रकार अगर मुझे टॉप एलिमेंट देखना है तो मैं कैसे चेक करूंगा, बोलूंगा एस डॉट टॉप, ये मुझे रिटर्न कर देगा एक टॉप वाला एलिमेंट, राइट। इसी प्रकार अगर मैं देखना चाहता हूँ कि यार एम्प्टी है या नहीं है, एम्प्टी चेक करना चाहता हूँ मैं, इज एम्प्टी और नॉट, तो बेसिकली मैं क्या चेक कर लूँगा कि मैं बोलूँगा एस डॉट एम्प्टी, ये मुझे रिटर्न कर देगा ट्रू या फॉल्स, बेसिस के Stack एम्प्टी है या नहीं। ये भी समझ में आ गया। यहाँ पे साइज देखना चाहता हूँ तो साइज वाले मेरे पास यहाँ पर फंक्शन अवेलेबल है, तो आप बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, इनको आप पढ़ सकते हैं आप अपने एंड से। बट मेन चीज़ें आपको क्या समझ में आ गई, यार पुश कर सकता हूँ या पॉप कर सकता हूँ, यार मैं टॉप एलिमेंट देख सकता हूँ और मैं चेक कर सकता हूँ एम्प्टी है या नहीं है। ये चार चीज़ें मुझे समझ में आती हैं। एक बार फटाफट से इस एस टी एल का यूज़ करके इसको एक बार एक्सपेरिमेंटेशन कर लेते हैं और चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। मैंने बोला एक Stack बना दो, किस टाइप का, इन टाइप का, इसका नाम रख दो एस, सही चलना चाहिए। एरर क्यों आ रहा है, उसने बोला इंक्लूड तो कर ले दोस्त, मैंने ठीक है, हैश इंक्लूड Stack, चलेगा अब, चल गया है ना। तो हमने यहाँ बोला कि यार ये क्या है, ये है क्रिएशन ऑफ Stack, बढ़िया। अब मैंने बोला मैं इसमें कुछ पुश करना चाहता हूँ, मैंने बोला इसमें कुछ पुश करना चाहता हूँ, पुश ऑपरेशन। तो पुश ऑपरेशन कैसा होता है भाई, मैंने बोला एस डॉट पुश और मैंने डेटा डाल दिया, मैं टू पुश करना चाहता हूँ, बहुत बढ़िया, ये मैंने कर दिया। इसके बाद मैंने बोला मैं कुछ पॉप करना चाहता हूँ, लेट से मैंने यहाँ पे एक और पुश कर दिया, एस डॉट पॉप पुश थ्री, तो दो एलिमेंट डाल दिए। मैं पॉप करना चाहता हूँ, पॉप करने के लिए एस डॉट पॉप। तो इन शॉर्ट अब क्या हुआ होगा ये समझते हैं एक बार। इन शॉर्ट क्या हुआ होगा ये समझते हैं। लाइन नंबर नाइन से आपने एक Stack क्रिएट कर लिया, आपके पास ये Stack अब अवेलेबल है। लाइन नंबर नाइन ने ये बोला। लाइन नंबर ट्वेल्व ने बोला इसमें टू डालो, तो आपने इसमें टू डाल दिया। फिर लाइन नंबर थर्टीन ने बोला इसमें थ्री डालो, आपने इसमें थ्री डाल दिया। फिर लाइन नंबर सिक्सटीन ने बोला पॉप कर दो, सबसे ऊपर वाला एलिमेंट जो भी होगा पॉप हो जाएगा। इन शॉर्ट सबसे ऊपर क्या पड़ा है, थ्री पड़ा है, तो ये हट जाएगा। तो आपके Stack किस प्रकार का हो गया, अब आपका Stack इस प्रकार का, इसमें सिर्फ एक एलिमेंट टू पड़ा हुआ है, ठीक है, पॉप कर दिया हमने। अब मैंने बोला मैं देखना चाहता हूँ कि यार टॉप पे एलिमेंट कौन सा है, मैंने बोला सी आउट प्रिंटिंग टॉप एलिमेंट, इसके लिए मैंने बोला एस डॉट टॉप, बहुत बढ़िया। अगर मैं इसको रन करूंगा तो अगर मैं ऊपर से यहाँ पे देखने जाऊँ भी कौन सा एलिमेंट पड़ा है, तो क्या आंसर आएगा, आंसर आएगा टू पड़ा हुआ यार। तो मैं इसको रन करके देख लेता हूँ, मैंने इसको रन कर दिया, क्या आंसर आया, आंसर आ गया टॉप एलिमेंट क्या है, टॉप एलिमेंट टू है। बहुत बढ़िया, ये भी चल रहा है। अब अगर मैं इससे पूछूं कि यार एम्प्टी है या नहीं है, तो क्या बोलेगा, टू तो पड़ा हुआ एम्प्टी तो नहीं है, यानी फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो यहाँ पे फटाफट से प्रिंट करा लेता हूँ। मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि if S dot empty
तो यहाँ पे ऐसा करो, सी आउट कर दो क्या कि यार Stack इज एम्प्टी, नहीं तो बोलो Stack इज नॉट एम्प्टी। बहुत बढ़िया। अब इसको फटाफट रन करते हैं। हमें क्या दिख रहा है कि यार एक एलिमेंट जो है टू ऑलरेडी प्रेजेंट है, टू तो प्रेजेंट है, तो Stack इज नॉट एम्प्टी आंसर आना चाहिए। चेक करते हैं, रन करा, उसमें मतलब Stack इज नॉट एम्प्टी। तो इन शॉर्ट अगर एस टी एल की बात करें तो अब आपको Stack क्रिएट करना आ गया है, आपको पुश ऑपरेशन का पता लग गया, आपको पॉप ऑपरेशन का पता लग गया, आपको टॉप का पता लग गया और आपको एम्प्टी चेक करना भी आ चुका है। और भी यहाँ पे चीज़ें बहुत सारी मैं आपको दिखाई, जैसे साइज चेक करना, साइज आप देख सकते हैं, ठीक है। एक बार से गो थ्रू करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ लेंगे, छोटी सी है, है ना, ज़्यादा टाइम आपका लगेगा नहीं, देखेंगे इसको एक बार, ठीक है। एक बार यहाँ पर जो डेफिनेशन लिखी है इसको पढ़ लेते हैं, specially a LIFO data structure, same वही चीज़ यार, कुछ एडिशनल नहीं है। आप एक बार फटाफट से इसको पढ़ेंगे कि Stack होता क्या है, एक बार इस पेज को जाके जल्दी से पढ़ लेंगे और वीडियो कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। हमें अब तक सिर्फ इतना समझ में आ चुका है कि Stack क्या है। अगर एक बार और मुझे आपको बताना हो तो भैया Stack एक डेटा स्ट्रक्चर है, ये कोई एक डेटा स्ट्रक्चर है, इसका नाम है Stack, जो कि एक ऑर्डर फुलफिल करता है, इसको बोलते हैं लास्ट इन फर्स्ट आउट। जो लास्ट में डलेगा वो पहले निकलेगा। अगर इसमें मान लो एलिमेंट इस प्रकार आ रहे हैं कि पहले वन आया, फिर टू आया, फिर थ्री आया, फिर फोर आया, तो जब मैं बात करता हूँ कि यार वन आ गया तो आपने क्या किया, वन डाल दिया। फिर मैं बात करता हूँ टू आ गया, आपने क्या किया, टू डाल दिया। फिर मैं बात करता हूँ थ्री आ गया, आपने क्या किया, थ्री डाल दिया। फिर मैं बात करता हूँ फोर आ गया, आपने क्या किया, फोर डाल दिया। अब मैं यहाँ पे आया, मैंने बोला पॉप करते हैं फटाफट। तो जब मैंने पहले पॉप किया तो अब सबसे पहले फोर निकलेगा, फिर मैंने दोबारा पॉप किया, फिर थ्री निकलेगा, फिर मैंने दोबारा पॉप किया, फिर टू निकलेगा, फिर मैंने दोबारा पॉप किया, फिर वन निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट इन फर्स्ट आउट कि फोर जो था वो एंड में डला था, एकदम लास्ट में डला था, और जब पॉप करने गए तो सबसे पहले फोर को ही हटाया गया था, तो इसे हम कहते हैं लास्ट इन फर्स्ट आउट। समझ आई? इस प्रकार हमने ये कुछ कुछ थोड़ा बहुत कोड में भी एक्सपेरिमेंटेशन करके देख ली, हमें पता लग गया कि यार एस टी एल का यूज़ करके Stack कैसे क्रिएट किया जाता है और कैसे उसके साथ खेला जाता है। बहुत बढ़िया। एक साइज भी मैं आपको दिखा देता हूँ आगे जाने से पहले। मैंने यहाँ पे बोला कि यार C out size of stack is S dot size, run करता है फटाफट। इसको रन किया, उसने बोला Stack का साइज क्या वन, क्योंकि उसके अंदर सिर्फ टू पड़ा हुआ था, है ना, सिर्फ एक टू पड़ा हुआ था। ऊपर जाके अगर हम देखें तो सिर्फ एक ही एलिमेंट पड़ा हुआ था, तो उसने बोला Stack का साइज क्या है, वन है। बहुत बढ़िया। अब फटाफट से कमेंट आउट करते हैं और आगे बढ़ते हैं हमारे अगले टास्क के ऊपर, ठीक है। चलो इतनी चीज़ हमने कर ली। अब अगर हमसे कोई पूछे कि यार व्हाट इज Stack, तो हमारे लिए आसान है बताना। या हमें कोई बोले कि यार Stack का यूज़ करना कोड में, है ना, तो हमारे लिए वो भी आसान है, ये भी हमें आ चुकी है दोनों चीज़ें, ठीक है। एस टी एल का यूज़ करके तो आप कोड कर दोगे। लेट्स से किसी ने इंटरव्यूअर ने आपको पकड़ा और बोला कि यार Stack को ना इंप्लीमेंट करके दिखाओ, Stack की Implementation करके दिखाओ मुझे एक बार, मुझे वो कोड देखना है, तो कि बहुत नॉर्मल है, पूछ लिया जाता है। और जितना मैंने देखा कि जो फंस जाते हैं लोग इसके अंदर बेसिकली, मैं कहना चाहता हूँ, तो इसमें आप ना फंसे क्योंकि आप ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। तो Stack की Implementation बेसिकली मैं क्या कह रहा हूँ कि यार मुझे ना एक क्लास बना के दो जिसका नाम Stack हो, और जो हमने ऑपरेशन अभी देखे हैं पुश, पॉप, एम्प्टी और टॉप, ये चारों ऑपरेशन आप उससे कर पा रहे हो। और बस मैं एस टी एल यूज़ नहीं करना चाहता यार, मैं चाहता हूँ कि मेरी खुद की बनाई हुई क्लास हो, हमने खुद बनाई। तो फटाफट एक क्लास क्रिएट करते हैं जो कि चारों फंक्शंस फुलफिल कर सकती हो। उसमें किस प्रकार लॉजिक रहेगा अभी सोचते सोचते अभी क्रिएट कर लेंगे। तो मैंने बोला फटाफट क्लास क्रिएट कर लेते हैं, क्लास Stack, ठीक है, एक क्लास क्रिएट कर ली, ठीक है। इसके अंदर कुछ डेटा मेंबर्स होंगे, कुछ डेटा मेंबर्स होंगे। आ, मैंने बोला कि यहाँ पर इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगी और यहाँ पर नीचे इसके कुछ कुछ फंक्शंस होंगे, यानी कि इसका बिहेवियर होगा। बहुत बढ़िया, समझ में आई ये चीज़। तो बेसिकली मैंने क्या बोला, मैं किस प्रकार के लॉजिक के द्वारा इसको क्रिएट करना चाहता हूँ। मैंने बोला कि यार एक Stack को इंप्लीमेंट करने के लिए ना, Stack को अगर मैं इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ तो मेरे पास दो तरीके होते हैं यार। इसको मैं दो तरीके से इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। पहला तरीका मैं Array का यूज़ करके Stack इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, और दूसरा तरीका मैं लिंक लिस्ट का यूज़ करके Stack को इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। दोनों ही तरीके हैं हमारे पास, ठीक है। एक हम खुद करेंगे, एक हम आपको होमवर्क में देंगे कि यार ये आप खुद एक्सप्लोर करके आएंगे, क्योंकि जब तक खुद कोड नहीं करोगे दोस्त कुछ नहीं होने वाला। कोई भी आके सिखा नहीं सकता, कोई भी भगवान भी धरती पर उतर जाए तो नहीं सिखा पाएंगे, आपको खुद कोड करना ही पड़ेगा। तो हम फटाफट से Array Implementation आपको समझाते हैं कि Array के द्वारा Stack को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलो हमने क्या बोला कि ये एक Array है, ये एक Array है जिसमें कुछ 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 स्पेसेस हैं। ये फर्स्ट इंडेक्स, सेकंड इंडेक्स, इस प्रकार आपने इंडेक्सिंग यहाँ पे कर दी और इसका नाम आपने कुछ भी दे दिया, चलो ए आर आर दे दिया, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास कौन सा ऑपरेशन है, हमारे पास पुश ऑपरेशन है। मैं पुश करना चाहता हूँ तो पुश तो मैं किसी इंडेक्स पे करूंगा, मैं इसमें डालूंगा, इसमें डालूंगा, इसमें कहीं ना कहीं डालूंगा ना। तो मेरे पास एक इंडेक्स होना चाहिए जहाँ पे मैं पुश करना चाहता हूँ। एक ऐसा इंडेक्स, दोबारा सुनेंगे हम, एक ऐसा इंडेक्स होना चाहिए जहाँ पे मैं पुश करना चाहता हूँ या जहाँ पर भी स्पेस अवेलेबल है। तो इन शॉर्ट मैंने क्या बोला, एक टॉप नामक वेरिएबल है जो कि एक ऐसा इंडेक्स है जहां मैं पुश करना चाहता हूँ, जहां मैं एलिमेंट पुश करना चाहता हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग में जो है इनिशियली टॉप जो है वो माइनस वन होगा स्टार्टिंग में माइनस वन रखते हैं इसको, जब भी कोई एलिमेंट आएगा तो मैं अगर मान लो पहला एलिमेंट पुश हो रहा है तो मैं यहाँ डाल दूंगा, अगर एक और एलिमेंट पुश करना है फिर मैं यहाँ डाल दूंगा, फिर मैं यहाँ डाल दूंगा, यहाँ, यहाँ, और जब ये पूरा साइज रीच हो जाएगा तो मैं बोलूँगा भाई Stack ओवरफ्लो कर गया, या फिर मैं और एलिमेंट नहीं डाल पाऊंगा यार, क्योंकि साइज है, स्पेस ही नहीं बचा ना, कहाँ से डाल पाऊंगा। तो इन शॉर्ट हमें क्या समझ में आया कि हमारे पास एक टॉप होना चाहिए जिसके द्वारा हम ये ट्रैक कर पाएंगे कि यार Stack के अंदर स्पेस अवेलेबल है या नहीं है। अगर अवेलेबल है तो मैं एलिमेंट इंसर्ट कर दूंगा Stack के अंदर, नहीं तो भाई मैं नहीं कर पाऊंगा। ये बात समझ में आ गई है, ठीक है। और एक चीज़ तो हमें ये बनानी पड़ेगी, बहुत बढ़िया। तो हमें पता लग गया कि यार प्रॉपर्टीज़ के अंदर एक चीज़ होनी चाहिए टॉप। और एक बहुत ही बेसिक चीज़, ये एरे भी तो चाहिए ना हमें यार, ये एरे भी तो चाहिए, ये एरे भी तो चाहिए, तो एक एरे भी मेरे पास होना चाहिए। तो एक array in star A R R, size क्या होगा वो हम कंस्ट्रक्टर के अंदर डिसाइड कर लेंगे। जैसे हमने क्लासेस और ऑब्जेक्ट से पढ़ा तब हमने देखा था इस चीज़ को, ठीक है। तो ये दो चीज़ तो हो गई है। अब साइज क्या होगा, वो साइज का स्टोर भी तो होना चाहिए, है ना। मुझे पता भी तो हो कि मैंने कब इस एरे को पूरा रीच कर लिया है, ये टॉप कब ये सारे एलिमेंट फुलफिल कर चुका है और इसके बाहर चला गया है। तो उसके लिए मेरे पास इस एरे का साइज होना चाहिए, तो मेरे पास एक साइज भी होना चाहिए। तो इन शॉर्ट मेरे को इन तीन चीज़ों की ज़रूरत है अगर मैं एक Stack इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ यूजिंग एरे। बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं पुश ऑपरेशन के बारे में। पुश ऑपरेशन के बारे में बात कर लेते हैं किस प्रकार चीज़ें रहने वाली है, ठीक है। लेट्स से कि ये मेरा एक एरे है, लेट्स से ये मेरा एक एरे है। तो इनिशियल केस से बात करते हैं, स्टार्टिंग में टॉप जो होगा वो माइनस वन होगा, ठीक है। अब आप आए और आपने बोला कि यार पुश कर दो ट्वेंटी टू इस प्रकार, तो इसने बोला ठीक है। सबसे पहले क्या करता है पुश ऑपरेशन में ये, तो सबसे पहले चेक करेगा कि यार स्पेस अवेलेबल है कि नहीं है, ठीक है। आपने चेक किया यार खाली स्पेस है, इसको इंसर्ट करने के लिए जो भी एलिमेंट मेरे पास आया है, इस केस में ट्वेंटी टू आया, ठीक है, स्पेस अवेलेबल है। अब यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती हैं, ट्रू फॉल्स। अगर स्पेस अवेलेबल नहीं है तो आपने बोल दिया भैया Stack तो भरा पड़ा, Stack ओवरफ्लो कर जाएगा अगर आप और एंटर करने की कोशिश करेंगे, Stack तो ऑलरेडी भरा हुआ है, इसमें और चीज़ नहीं डाल नहीं सकते आप, है ना। तो ये चीज़ हो जाएगी। और अगर स्पेस अवेलेबल है तो भैया इंसर्ट कर दो। इंसर्ट कैसे करेंगे भैया, मैंने क्या बोला, टॉप यहाँ पे माइनस वन पे है, सबसे पहले क्या करो टॉप को आगे बढ़ा दो। तो अब टॉप कहाँ आ गया, अब टॉप की वैल्यू क्या हो गई, अब टॉप जो है वो ज़ीरो हो गया। बहुत बढ़िया, आप इस इंडेक्स पर आ गया टॉप अब, है ना। आपने बोला टॉप तो आगे बढ़ गया, आपने क्या करा, इसके अंदर आपने, इसके अंदर आपने जो भी आपका एलिमेंट था, लेट से ये जो एलिमेंट है ट्वेंटी टू, आपने बोला A R top is equal to twenty two आ गया। बहुत बढ़िया, आपने इसमें कॉपी कर दिया ये, ठीक है। तो इस प्रकार आपने ये इंसर्ट करवा लिया, इस प्रकार आपने ये इंसर्ट करवा लिया, ये आपका पुश ऑपरेशन हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं पॉप ऑपरेशन के बारे में कि मेरे को पॉप करना है, ठीक है। इसमें क्या हो सकता है, सबसे पहले चेक करेंगे कि एलिमेंट कोई प्रेजेंट भी है। अगर मान लो एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है, एम्प्टी Stack है, तो उसमें पॉप थोड़ी करोगे आप। Check element इज़ प्रेजेंट, कोई एलिमेंट प्रेजेंट भी है? दो केस हो सकते हैं भाई, एक ट्रू और एक फॉल्स। अगर एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है, फॉल्स है, तो यार आप उसमें पॉप थोड़ी कर पाओगे, है ना। तो Stack के अंदर कुछ है ही नहीं, आपने बोला Stack अंडरफ्लो हो जाएगा भाई इसमें। ये, ये कौन सा केस है? ये आपका एम्प्टी Stack है और इसमें आप पॉप करने का ट्राई कर रहे हो, इसमें तो कुछ है ही नहीं, पॉप क्या करोगे? तो ये वाला केस आ गया, ठीक है। अगर ट्रू यानी कि यानी कोई Stack है और उसमें कोई ना कोई एलिमेंट पड़ा हुआ है, तो इस केस में सिंपल है यार, इसमें क्या होगा, आपका टॉप अभी यहाँ पर पड़ा होगा, तो आपने इन शॉर्ट क्या किया कि यार मैं इस टॉप को हटा के बेसिकली आपके एरे वाली Implementation है, तो आपका यहाँ 22 पड़ा हुआ था, ये है 0, यहाँ पे कुछ कुछ आगे इंडेक्स है और टॉप आपका भी इसी को दर्शा रहा था। तो आपने इन शॉर्ट क्या बोला कि टॉप को मैं यहाँ से हटा के एक प्लेस पीछे ले जाता हूँ, तो टॉप वापस माइनस वन हो गया। इन शॉर्ट आपने क्या बोला कि टॉप को मैंने डिक्रीमेंट कर दिया, खत्म खत्म, डन है। एलिमेंट प्रेजेंट है ही नहीं, ये कैसे चेक करेंगे भैया? अरे दोस्त बहुत ज़्यादा आसान है। अगर आपका टॉप जो है ना वो greater than equal to zero हो गया है तो इसका मतलब है कोई ना कोई प्रेजेंट है एलिमेंट, क्योंकि जब top is equal to minus one होता है तो उस केस में आपका Stack एम्प्टी होता है। अभी देखा ना हमने ऊपर कि स्टार्टिंग में top is equal to minus one था, तो इसमें top is equal to minus one वाला केस दर्शाता है कि Stack एम्प्टी है। बहुत बढ़िया, तो हमने पुश ऑपरेशन देख लिया भाई, ये वाली सारी कंडीशंस है। उसका हमने पॉप ऑपरेशन देख लिया, ये वाली सारी कंडीशंस है। इसको आते हैं एम्प्टी वाले पे, हम चेक करना चाह रहे हैं कि Stack एम्प्टी है या नहीं है। कैसे चेक होगा? अभी जस्ट हमने पढ़ा यार, अगर आपका टॉप जो है वो is equal to minus one है तो इसका मतलब है भैया Stack एम्प्टी है, नहीं तो Stack एम्प्टी नहीं है। समझ आ गई ये चीज़? बहुत बढ़िया। चौथा क्या था? एक टॉप फंक्शन था जिससे हम टॉप वाले एलिमेंट की, अगर मेरा Stack ऐसे है वो ऊपर से देखता हूँ, जो भी एलिमेंट सबसे ऊपर पड़ा होगा वो टॉप फंक्शन मुझे पकड़ा देगा, राइट। तो अब मुझे क्या पता है कि यार ये मेरा एक एरे होगा जिसके अंदर मान लो कोई एलिमेंट पड़ा है 22 इस प्रकार, और इसी को टॉप दर्शा रहा है। अगर मुझे ऊपर से देखूँ इसको तो सिंपल यार, इन शॉर्ट मुझे क्या करना है, मुझे रिटर्न कर देना है मेरे एरे के टॉप वाले आंसर को। बहुत बढ़िया। इसमें क्या चेक करना पड़ सकता है, इसमें ये हो सकता है कि टॉप जो है वो माइनस वन हो, तो इस केस में तो ये गलत हो जाएगा, तो ये वाली कंडीशन चेक कर लेना, या फिर ये चेक कर लेना कि टॉप जो है वो लेस देन साइज होना चाहिए, ये वाली कंडीशन चेक कर लेना। एक कोड करते करते भी समझ में आ जाए, करेंगे कोड करेंगे इसको, बट ठीक है हमने थोड़ी सी क्लैरिटी ले ली है कि अगर मुझे चार ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं तो मुझे किस डायरेक्शन में सोचना है, ठीक है। तो यहाँ पर फटाफट मैं लिख देता हूँ, ठीक है। मैंने बोला कि मेरे को सबसे पहले तो एक एरे चाहिए होगा, फिर मेरे को एक टॉप वेरिएबल चाहिए होगा, और फिर मेरे को साइज चाहिए होगा। बहुत बढ़िया, ये तीन चीज़ें हो गई। अब मेरे को फंक्शन में मैंने सबसे पहले कंस्ट्रक्टर बना लिया भाई, कंस्ट्रक्टर बना लिया, कंस्ट्रक्टर के अंदर मेरे पास एक साइज आ रहा होगा इनपुट के अंदर, जिसमें मैं बता दूंगा कि यार जो मेरा दिस डॉट साइज है, this size is equal to size, इस प्रकार दिस साइज दर्शाता है ये वाला साइज, और ये जो साइज है वो यहाँ पे यहाँ पर लिख रहे हैं। बहुत बढ़िया, ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, क्लास ऑब्जेक्ट हमने जब पढ़ी थी तो हमें समझ में आ चुका था, ये हम पढ़ चुके थे। और फिर मैंने यहाँ पे एरे क्रिएट कर दिया डायनामिकली, ठीक है। तो इस प्रकार आपने कुछ चीज़ें यहाँ पर कर दी। आपका कंस्ट्रक्टर क्या कर रहा है, आपका कंस्ट्रक्टर जो है इस साइज को इनिशियलाइज कर रहा है इस प्रकार लाइन नंबर 14 में इस एरे को उसने मेमोरी प्रोवाइड करवा दी, मेमोरी एलोकेशन करवा दी 15 पर, और इस टॉप का आपने इनिशियलाइज कर दिया माइनस वन से, ये हमने कर दिया। अब मेरे पास यहाँ पे चार फंक्शन है यार। पहला फंक्शन है वॉइड पुश, और यहाँ पे कोई ना कोई एलिमेंट आया होगा इनपुट में, ठीक है। इसी प्रकार एक और यहाँ पर फंक्शन है, इसका नाम है वॉइड पॉप, और इसमें कोई एलिमेंट इनपुट में नहीं आता। फिर यहाँ पे मान लो एक और फंक्शन है जो कि है इंट टॉप, इंट पीक, और यहाँ पर एक और फंक्शन है जो कि कहता है बूल इज एम्प्टी। बहुत बढ़िया, समझ में आई चीज़। अब पुश की बात करते हैं। पुश करने से पहले मुझे चेक करना है कि क्या मेरे पास स्पेस अवेलेबल भी है या नहीं है, राइट। तो चलो स्पेस अवेलेबल चेक कैसे करेंगे समझते हैं कि यार मेरे पास ना ये एक एरे है जिसमें मेरा टॉप जो है स्टार्टिंग में माइनस वन है, और बेसिकली वो zero one two three four five basically ऐसे एलिमेंट डालेगा, पहले यहाँ डालेगा, फिर यहाँ डालेगा, फिर यहाँ डालेगा, फिर यहाँ डालेगा, इस डायरेक्शन में मूव करना है, राइट। तो स्पेस अवेलेबल है या नहीं है ये मुझे कैसे पता लगेगा? स्पेस अवेलेबल है या नहीं है ये मुझे किस प्रकार पता लगने वाला है? तो मुझे बेसिकली फाइंड आउट करना है कि मेरे पास कोई खाली स्पेस पड़ा है कि नहीं है। मुझे क्या पता कि ये पूरा क्या है, ये साइज है और टॉप जो है स्टार्टिंग में माइनस वन है। तो मैं इसको इस प्रकार सोच सकता हूँ कि यार size, entire size minus top की वैल्यू अगर ग्रेटर देन वन है तो इसका मतलब क्या है कि मेरे पास एटलीस्ट एटलीस्ट एक खाली स्पेस तो है ही है, एटलीस्ट एक एम्प्टी स्पेस तो है ही है, राइट। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि यार if size minus top is greater than one, तो इसका मतलब मेरे पास खाली स्पेस अवेलेबल है, ठीक है। अगर खाली स्पेस अवेलेबल है तो क्या करता हूँ मैं, तो मैं टॉप को आगे बढ़ा देता हूँ, टॉप प्लस प्लस, और मैं वहाँ पर एक एलिमेंट जो मुझे इनपुट में दिया गया है उसको वहाँ पर डाल देता हूँ। बहुत बढ़िया, इतना काम कर दिया मैंने। एल्स मैं क्या बोल देता हूँ कि यार स्पेस अवेलेबल नहीं है, तो मैंने क्या बोला C out stack overflow endl, right. इतना काम आपने कर दिया। इसी प्रकार अब मैं पॉप में जाता हूँ, तो पॉप में मुझे ये कंडीशन देखनी है एक बार कि यार एटलीस्ट एक एलिमेंट तो प्रेजेंट हो तो अभी तो पॉप कर पाऊंगा। तो इन शॉर्ट मैंने बस ये चेक कर लिया, if top is greater than equal to zero, ठीक है, इस केस में आप पॉप कर पाएंगे, एल्स आप नहीं कर पाएंगे। अगर ये है तो आपने बेसिकली कुछ नहीं किया, बस अपने टॉप को डिक्रीमेंट कर दिया। बहुत बढ़िया, राइट। एल्स में आपने बोला Stack, यानी कोई भी एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है Stack के अंदर और मैं पॉप करने का ट्राई कर रहा हूँ, आपने बोला Stack अंडरफ्लो, बहुत बढ़िया, ये भी हमने कर दिया। अब हमें किसी ने बोला कि यार पीक, मैं टॉप एलिमेंट देखना चाहता हूँ ऊपर से, तो इसका आंसर तो हमने जस्ट देखा था, रिटर्न कर दिया हमने एरे का टॉप वाला एलिमेंट। बहुत बढ़िया, सिंपल था। यहाँ पे कोई कंडीशन लगानी पड़ेगी, हो सकता है, तो इसमें हमें कंडीशन अप्लाई करनी पड़ेगी। बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि if top is greater than equal to zero and and top is less than size, तो बेसिकली वैलिड रेंज है ये, इस रेंज के अंदर आप रिटर्न कर सकते हैं, है ना। एल्स आप मान लो, एल्स आप बोल दो कि यार Stack जो है इज एम्प्टी, राइट। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, इस चीज़ का ध्यान रखें और रिटर्न कर दें, रिटर्न माइनस वन कर दिया आपने। इस केस में आई थिंक इसकी नीड ही नहीं है कोई यार, इसकी नीड ही नहीं है, राइट। तो इसका ध्यान रखें, इस प्रकार आपने इसको पीक भी कर लिया। एम्प्टी चेक करना है तो इसमें बेसिकली हम ये चेक करेंगे कि यार if top is equal to is equal to minus one, इसका मतलब Stack एम्प्टी है, return true, else return false, ठीक है। तो इस प्रकार हमने Stack की क्लास पूरी कंप्लीट कर ली। हमने पुश ऑपरेशन लिख दिया, पॉप ऑपरेशन लिख दिया, पीक कर दिया, इज एम्प्टी कर दिया। चलो फटाफट क्लियर करते हैं और रन करते हैं। तो हमने क्या बोला कि फटाफट से ना एक Stack बनाओ जिसका नाम मैंने रख दिया एस टी और इसका साइज मैंने दे दिया फाइव। बहुत बढ़िया, राइट, इतना काम मैंने कर दिया। अब मैंने क्या बोला कि ऐसा करो, इस Stack के अंदर पुश कर दो, इस Stack के अंदर पुश कर दो, क्या पुश करना चाहता हूँ मैं ट्वेंटी टू। फिर मैं बोला Stack के अंदर पुश कर दो, क्या पुश करना चाहता हूँ मैं फोर्टी थ्री। फिर मैं Stack के अंदर एक और पुश करो, आ, क्या पुश करना चाहते हैं हम फोर्टी फोर। बहुत बढ़िया। अब मैंने बोला कि यार एक बार ना Stack का टॉप प्रिंट कर दो, C out S T dot top. फटाफट चला के देखते हैं इसको चलेगा या नहीं चलेगा। क्या दिक्कत है, आ, क्या आ रहा है यहाँ पे, पेरेंथेसिस पेरेंथेसिस पेरेंथेसिस, कहीं पर कुछ गड़बड़ करी है क्या हमने? अच्छा, इस मेथड का नाम पीक है यार, ठीक है। तो हमने बेसिकली अब क्या किया, हमने सबसे पहले Stack में अगर मैं आपको दर्शाऊं तो आपने लाइन नंबर 65 पे पहले 22 डाला, फिर आपने 43 डाला और फिर आपने 44 डाला। बढ़िया। अब अगर मुझे कोई बोलेगा पीक करने को तो मुझे ऊपर से क्या दिख रहा है कि 44 दिख रहा है भाई मुझे, तो मेरा आंसर 44 आना चाहिए। मैंने रन कर दिया इसको, मेरा आंसर 44 आ गया। बहुत बढ़िया। मैंने क्या बोला, पॉप कर दो एक बार, पॉप कर दिया। पॉप करके मैंने बोला एक बार दोबारा से प्रिंट करो यार, तो पॉप करके मैंने एक बार दोबारा से प्रिंट करा। इन शॉर्ट मैंने पॉप करा तो 44 हट गया होगा। अब मेरे Stack में दो चीज़ें बची हुई हैं, एक 22 और एक 43। अब अगर मैं फिर से पिक करूँगा तो मुझे क्या दिख रहा है भाई, मुझे 43 दिख रहा है, तो मेरा आंसर 43 आना चाहिए। मैंने रन कर दिया, फोर्टी थ्री आ गया, बहुत बढ़िया। मैंने सेम चीज़ रिपीट कर दी, एक बार दोबारा पॉप कर दूंगा और फिर पीक करके देखता हूँ क्या आंसर आता है। इन शॉर्ट मैंने इस फोर्टी थ्री को पॉप कर दिया, ये हट गया। अब मेरा Stack में सिर्फ ट्वेंटी टू बचा हुआ है। अब अगर मैं ऊपर से देखूंगा तो मुझे क्या दिखेगा, सिर्फ ट्वेंटी टू दिखेगा, आंसर ट्वेंटी टू आना चाहिए। रन करके देखते हैं क्या आंसर आ गया, ट्वेंटी टू आ गया, बहुत बढ़िया। मैंने एक बार और रिपीट कर दिया इसको यार, मैंने एक बार और रिपीट कर दिया, ठीक है। तो इन शॉर्ट अब मैंने ट्वेंटी टू को पॉप कर दिया, अब मेरा Stack जो है एम्प्टी हो गया। अब ऊपर से देखूंगा तो क्या, अरे यार Stack तो एम्प्टी है, Stack तो एम्प्टी है, Stack इज एम्प्टी। अब देखते हैं चला के क्या आंसर आता है। हमने चलाया और इसने बता दिया कि भाई Stack इज एम्प्टी और माइनस वन रिटर्न कर दिया, ठीक है। यहाँ पर हमने बोला था ना Stack इज एम्प्टी और हम माइनस वन रिटर्न कर देंगे, तो बहुत बढ़िया, इस प्रकार हमने कर लिया। अब अगर मैं यहाँ पे आके बोलूँ कि सी आउट, अब अगर मैं यहाँ पे आके बोलूँ सी आउट, एक इफ कंडीशन लगाते हैं, हमने बोला S T dot is empty को चेक करो दोस्त, ठीक है। अगर ये ट्रू है तो बोल दो Stack इज एम्प्टी मेरे दोस्त, स्नैक इज नॉट एम्प्टी मेरे दोस्त। बहुत बढ़िया। तो फटाफट से इसको रन कर लेते हैं। इन शॉर्ट मुझे पता है कि यार यहाँ पे मैंने क्या किया था, तीन बार पुश किया था और ये तीन पॉप मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो मेरा Stack तो एम्प्टी है। बस एक बार कंफर्मेशन के लिए मेरा फंक्शन सही चल रहा है नहीं चल रहा, मैं इसको चला के देख रहा हूँ। चलो मैंने इसको चला के देख लिया, तो इसने बोल दिया Stack इज एम्प्टी मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया। मान लो कि ये पाँच साइज का था और मैंने इसको जो है छः एलिमेंट पुश करने का ट्राई किया, तो उस केस में क्या होगा, तो रन करते हैं, देखो क्या हुआ। उसने बोला Stack ओवरफ्लो। इन शॉर्ट उसने ये डाल दिया, फिर ये भी डाल दिया, ये भी डाल दिया, ये भी डाल दिया, ये भी डाल दिया, पांच स्पेसेस पूरे भर चुके हैं। जब वो सेवेंटी वाला डालने गया, लाइन नंबर सेवेंटी पे पुश करने गया, तो उसने बोला कि भाई Stack ओवरफ्लो हो चुके हैं और एलिमेंट नहीं डल पाएंगे। इन शॉर्ट ये एल्स वाली कंडीशन रीच हो गई है। समझ में आई ये चीज़, समझ में आई ये चीज़? तो इस प्रकार हमने Stack की क्लास बना ली। अगर आपसे अब कोई बोले कि मुझे Stack को इंप्लीमेंट करके दिखाओ या क्लास बना के दिखाओ, तो आपके लिए बनाना बहुत आसान है। आपको इस प्रकार उसे क्रिएट कर देना है, लॉजिक आपके सामने पुश करना है, सिंपल चीज़ है। एम्प्टी स्पेस चेक करो, पड़े हुए हैं तो ठीक है, इसमें इंसर्ट कर दो, नहीं है तो बोल दो Stack ओवरफ्लो। पॉप करना है, पहले चेक कर लो कोई एलिमेंट पड़ा हुआ है कि नहीं पड़ा, अगर पड़ा हुआ तभी वो पॉप कर पाओगे ना यार। तो यहाँ पे आपने चेक कर लिया और पॉप कर दिया। नहीं यार कोई एलिमेंट पड़ा ही नहीं है, खाली एम्प्टी Stack है, तो बता दो भाई अंडरफ्लो। पीक करना है, यानी टॉप से आप देखना चाहते हो कौन सा एलिमेंट सबसे ऊपर दिख रहा है, सिंपल है, आपने एरे ऑफ टॉप रिटर्न कर दिया। बस रिटर्न करने से पहले एक बार देख लेना कि टॉप जो है वो एक वैलिड रेंज के अंदर होना चाहिए, ठीक है, नहीं तो Stack एम्प्टी होगा आपका। एम्प्टी चेक करना है, सिंपल, टॉप अगर आपका माइनस वन है तो आपका Stack एम्प्टी होने वाला है, क्योंकि हमने इसको इसी तरीके से डिजाइन किया हुआ है। तो इन शॉर्ट, इन शॉर्ट अगर मुझे कॉम्प्लेक्सिटी बतानी हो आपके पुश ऑपरेशन की, आप क्या कर रहे हो, इफ कंडीशन के बेसिस पे आप बस इंसर्शन कर रहे हो, ओ वन में आप पुश कर रहे हो। पॉप की बतानी हो, ओ वन में आप पॉप कर रहे हो, पीक की बतानी हो, ओ वन में कर रहे हो, एम्प्टी बताना हो, ओ वन में कर रहे हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप ओ वन में कर रहे हैं।
इन शॉर्ट अगर आपसे अब कोई पूछे कि भैया मुझे Stack Implementation using array करके दिखाओ, तो आप बोलोगे हाँ ये तो मजाक है, ये तो मुझे आता है, ये तो मैंने कर रखा है, बढ़िया। इसी प्रकार अगर आपसे कोई बोले stack implementation using link list करके दिखाओ, तो ये आपको होमवर्क में करना है ताकि आप इस क्वेश्चन का भी जवाब दे पाएँ, ठीक है। तो लिंक लिस्ट हमने बहुत सारी पढ़ ली है, तो आपका लिंक लिस्ट वाला Implementation बहुत ज़्यादा ईजी होने वाली है। आप बोलोगे यार ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, क्यों ही करने को दे दी होमवर्क में, सब आता है मुझे तो, ठीक है। तो ये वाला काम हमारा हो गया। थोड़ा बहुत जो हमने पढ़ा है उसको हम यूज में लाएं, प्रैक्टिकल करके देखें। तो एक प्यारा सा ईजी सा क्वेश्चन करने वाले हैं हम, ठीक है। ईजी सा क्वेश्चन करेंगे ताकि आप जो आपने पढ़ा है उसको अप्लाई कर पाएँ। बढ़िया। तो क्वेश्चन क्या कहता है, रिश्ता क्या कहलाता है? क्वेश्चन कहता है कि भाई 2 Stacks इंप्लीमेंट कर दो, 2 Stacks in an Array. अभी तो आपने ये सीख लिया कि एक एरे में एक Stack कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। हमने अब सॉल्व करना है ये वाला क्वेश्चन जो कि कहता है 2 Stack in an Array, इसको इंप्लीमेंट करो। आपके सामने क्वेश्चन ये पड़ा हुआ, राइट। तो आपके पास ये चार फंक्शंस हैं, push 1, push 2, pop 1, pop 2, इनको आपको पूरा लिखना है, इनका लॉजिक। और ये आपके सामने एक कंस्ट्रक्टर है इस क्लास का, इसको आपको पूरा लिखना है, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं फटाफट। मीडियम लिखा हुआ है यहाँ पे, किसी प्लेटफॉर्म पे इजी भी हो सकता है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं फटाफट से। हमने क्या बोला, अप्रोच किस प्रकार इसको सॉल्व किया जाए। अप्रोच सेम रहेगी भाई, पुश करना है तो क्या चेक करेंगे, खाली स्पेस पड़ा है, अगर खाली स्पेस पड़ा है तो पुश कर दो। पॉप करना है, चेक कर लेना कोई एलिमेंट पड़ा है तो ही पॉप करूंगा, अगर नहीं पड़ा तो कहाँ से पॉप कर दूंगा। सिंपल लॉजिक, बहुत बढ़िया। बट एक एरे के अंदर ये किस प्रकार करना है ये हमें समझना पड़ेगा, ये हमें अच्छे से समझना पड़ेगा। समझ में आ रही है चीज़? बहुत बढ़िया, चलो समझते हैं। हमने क्या बोला कि यार फटाफट से पहले सोचते हैं इस क्लास के अंदर क्या क्या वेरिएबल्स होने चाहिए। हमें वेरिएबल्स भी देखने पड़ेंगे, कौन कौन से डेटा मेंबर चाहिए मुझे, है ना, उनका भी मुझे ध्यान रखना है। तो मैंने क्या बोला कि मेरे पास एक एरे तो होना ही चाहिए, मेरे पास एक एरे तो होना ही चाहिए, तभी तो मैं इंप्लीमेंट कर पाऊंगा, तभी तो मैं इंप्लीमेंट कर पाऊंगा, है ना। तो इस एरे का नाम हो गया ए आर आर। तो फटाफट से यहाँ पे मैंने एक int star A R R array बना दिया, बहुत बढ़िया। फिर मुझे क्या पता है कि मुझे टॉप भी चाहिए होता है, मुझे एक टॉप भी चाहिए होता है, एक टॉप चाहिए होगा मुझे पहले वाले Stack के लिए, एक टॉप चाहिए होगा मुझे दूसरे वाले Stack के लिए, बहुत बढ़िया। तो मैंने क्या बोला इंट टॉप 1, ठीक है। फिर मैंने बोला इंट टॉप 2, इस प्रकार। फिर मुझे क्या चाहिए कि यार इनका साइज़ पता होना चाहिए मुझे कि यार कौन सा कहाँ तक जा रहा है, है ना। हम लास्ट वाले अप्रोच हमने देखा था ना कि हमारे पास तीन चीज़ें थी, एक उसका एरे, फिर उसका टॉप और फिर उसका साइज़। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पुराने वाले अप्रोच के अंदर, राइट। यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, ये तीनों हमने यहाँ पे देखे थे।
बट अगर मैं यहाँ पे जाऊँ, इस क्वेश्चन की बात करूँ कि मेरे को दो Stack इंप्लीमेंट करने हैं सिंगल एरे के अंदर, तो वहाँ पे साइज की नीड है, ये सोचते हैं एक बार, क्या मुझे साइज की नीड है? बिल्कुल नीड है भाई। क्यों नीड है भैया? हो सकता है कि आप पहले वाले में मान लो कि आपका पहला Stack यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो और इसमें पुश करते जा रहे हो, पुश करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो। अरे रुकना कब है भैया? कब मैं बोलूँगा Stack ओवरफ्लो या कब मैं बोलूँगा Stack अंडरफ्लो? साइज से तो पता लगेगा, मतलब अंडरफ्लो तो साइज की नीड नहीं है, बट ओवरफ्लो के लिए साइज की नीड तो होगी। तो इसलिए आपने क्या बोला कि भैया इस एरे का साइज भी मुझे पता होना चाहिए। ये चार एलिमेंट आपने यहाँ पे लिख दिए, ये चार वेरिएबल्स आपने यहाँ पे क्रिएट कर दिए। बहुत बढ़िया। अब लॉजिक सोचते हैं किस प्रकार हम सॉल्व करने वाले हैं। मैंने क्या बोला कि आपके दो टॉप है यार, तो मेरे पास एरे तो सिंगल ही है, मेरे पास एरे तो सिंगल ही है, सिंगल एरे है। तो इसको मैं इस प्रकार से अप्रोच करता हूं कि यार Stack वन के लिए जो मेरा पहला Stack है उसके लिए मैं इस यहाँ से पुश करूंगा लेफ्ट से राइट की तरफ, यानी मैं यहाँ शुरू करूंगा कि इसका टॉप वन जो है वो माइनस वन है, ठीक है। तो पहले एलिमेंट मैं यहाँ पुश करूंगा, फिर मैं यहाँ पुश करूंगा, फिर मैं यहाँ पुश करूंगा। In short in short stack one के लिए जो मेरा इंसर्शन होगा वो लेफ्ट टू राइट जाने वाला है, वो लेफ्ट टू राइट जाने वाला है इस एरे के केस में। और जो मेरा Stack टू है उसको मैंने क्या बोला कि जो टॉप टू है मेरा वो यहाँ पे होगा, स्टार्टिंग में वो क्या होगा, साइज के इक्वल होगा। और पहले एलिमेंट इंसर्ट करना तो मैं यहाँ इंसर्ट करूंगा, फिर मैं यहाँ इंसर्ट करूंगा, फिर मैं यहाँ इंसर्ट करूंगा। तो Stack टू के केस में जो मेरा इंसर्शन है वो राइट से लेके लेफ्ट जाने वाला है, यानी कि इस प्रकार, इस प्रकार जाने वाला है कि पहले यहाँ इंसर्ट करूंगा, फिर यहाँ इंसर्ट करूंगा, फिर यहाँ इंसर्ट करूंगा, फिर यहाँ पॉप करूंगा, यहाँ पॉप करूंगा, यहाँ पॉप करूंगा, उसी प्रकार यहाँ इंसर्ट करूंगा, यहाँ इंसर्ट करूंगा, यहाँ इंसर्ट करूंगा, फिर पॉप करूंगा, पॉप करूंगा, पॉप करूंगा। बढ़िया। तो बहुत प्यारे तरीके से स्पेस यूटिलाइजेशन यहाँ पे होने वाली है। हो सकता है कि आपके पास कमांड आए, यहाँ इंसर्ट करो, कर दिया, यहाँ करो इंसर्ट, Stack वन में कर दिया, Stack वन में इंसर्ट करो, Stack वन में इंसर्ट करो, Stack वन में इंसर्ट करो, Stack वन में इंसर्ट करो। और मान लो कि अभी यहाँ पर ये कुछ भी नहीं है, इसको ढंग से साफ करते हैं। मान लो कि अभी यहाँ पे Stack टू में किसी ने इंसर्ट किया ही नहीं है। अब यहाँ पर एक कमांड आती है जो कि Stack टू में इंसर्ट करती है और फिर Stack वन में दोबारा आता है कि Stack वन में इंसर्ट करो। तो आपने कितने अच्छे तरीके से स्पेस यूटिलाइजेशन किया है कि यार Stack वन का काम भी पूरा अच्छे से चल रहा है यहाँ पे और Stack टू का भी काम हो गया। एक तरीका क्या हो सकता है, एक तरीका क्या हो सकता है कि मैं दोनों को N by two N by two space दे दूँ यार, कि इस जो मेरा पहला Stack है वो आधा स्पेस यूज़ करेगा और Stack टू मेरा आधा स्पेस यूज़ करेगा। बट इसमें ये हो सकता है कि भाई पहले ने पूरा भर लिया और दूसरे वाले ने अब तक कुछ भी नहीं भरा, तो स्पेस यूटिलाइजेशन उतनी अच्छी नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पे एन बाई टू वाला लॉजिक लगाया ही नहीं है। हमें बहुत घटिया लॉजिक लगता है, हमने लगाया ही नहीं है वो, ठीक है। हमने यहाँ पे बहुत अच्छा स्पेस यूटिलाइजेशन कर लिया है इन दो टॉप वेरिएबल्स का यूज करके। तो इन शॉर्ट अगर अब मुझे ये कंस्ट्रक्टर लिखना है तो इसको फटाफट लिखते हैं। सबसे पहले मैंने क्या बोला कि भाई दिस का जो साइज है वो इस एस के इक्वल कर दो, बहुत बढ़िया। फिर जो मेरा टॉप वन है, टॉप वन जो है स्टार्टिंग में माइनस वन के इक्वल है, टॉप टू जो है वो स्टार्टिंग में एस के इक्वल है,
और फिर मैंने क्या बोला, ये जो एरे है उसको क्रिएट कर लेता हूँ। एरे जो है उसको क्रिएट कर लेते हैं, A R R equal to new int, जो मेरा साइज आया। बहुत बढ़िया, ये चार चीज़ें मैंने कर दी, साइज इनिशियलाइज कर दिया, टॉप इनिशियलाइज कर दिया और एरे को मैंने मेमोरी एलोकेट करवा दी। बढ़िया। अब पुश वन यानी कि पहले वाले एरे के अंदर, इसको साफ करते हैं अच्छे से, फिर बताते हैं आपको। तो बेसिकली मैंने आपको क्या बोला, मैंने बोला कि यार ये मेरा Stack वन यहाँ पर होगा जो कि टॉप वन माइनस वन है, मेरा Stack टू यहाँ पर होगा, टॉप टू साइज के इक्वल है, इसमें मैं इस प्रकार इंसर्ट करूंगा और इसमें मैं इस प्रकार इंसर्ट करूंगा। बहुत बढ़िया, राइट। तो पुश वन यानी पहले Stack में पुश करो। कैसे? आपके पास एटलीस्ट एक स्पेस अवेलेबल होना चाहिए तभी तो पुश कर पाओगे। तो एक स्पेस का अवेलेबल कंडीशन क्या बोलोगे? आपने बोला चेक कर लो कि top two minus top one is greater than one, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि यार आप दोनों जो Stack चला रहे हैं ना यार, इस Stack वन के लिए आप इस प्रकार पुश करेंगे, इस प्रकार पुश करेंगे, इस प्रकार पुश करेंगे, Stack टू के लिए आप इस प्रकार पुश करेंगे, इस प्रकार पुश करेंगे, इस प्रकार पुश करेंगे। तो मेक श्योर अगर यहाँ पे आपका टॉप वन है, यहाँ पे आपका टॉप टू है, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस ग्रेटर देन वन होना चाहिए, जो कि दर्शाता है, ये कंडीशन क्या दर्शाती है कि यार आपके पास एटलीस्ट एक एम्प्टी स्पेस तो प्रेजेंट है। समझ आई? तो अब ठीक है, इस स्पेस में हम पुश कर देते हैं। कैसे पुश करेंगे? बहुत बढ़िया। टॉप वन को हमने इंक्रीमेंट कर दिया, जो हमने पहले बेसिकली अभी पिछली क्लास Implementation हमने करी है, सेम उसी प्रकार एरे के टॉप वन में आपने फिर जो एलिमेंट था वो डाल दिया भैया, सिंपल। एल्स ये भी तो हो सकता है कि कंडीशन फुलफिल ना हो, यानी कि Stack ओवरफ्लो कर गया भैया, Stack ओवरफ्लो कर गया है ना। तो यहाँ पे हमने अपने लिए लिख लिया कि भैया Stack ओवरफ्लो कर गया, ठीक है। क्वेश्चन में देख लेते हैं, क्वेश्चन ऐसा कुछ कह भी रहा है या हम फालतू में कर रहे हैं। क्वेश्चन ऐसा कुछ कह रहा है क्या? हम देखें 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 फटाफट फटाफट फटाफट, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ कह रहा है क्वेश्चन, ठीक है। बट हमने लिख लिया इसको भी, ठीक है, अपने लिए हमने लिख लिया, बाद में हटा देंगे। पुश टू दूसरे Stack में पुश करना है यार, कंडीशन तब भी सेम ही रहने वाली है, कंडीशन तब भी सेम टू सेम ही रहेगी उस केस में भी कि एटलीस्ट एक स्पेस प्रेजेंट हो, कंडीशन बिल्कुल सेम रहने वाली है। बस टॉप टू जो है इस केस में, टॉप टू जो है, जैसे यहाँ पे इंसर्ट करते हैं तो मैं टॉप को आगे बढ़ाता हूँ, जब मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ तो टॉप टू को मैं पीछे लेके जाता हूँ, यानी माइनस करना होता है, है ना। तो आपने यहाँ माइनस माइनस कर दिया और यहाँ टॉप टू में इंसर्ट कर दिया, ठीक है। इस केस में आपने ओवरफ्लो बोल दिया, बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं पॉप की। पॉप में हम क्या करते थे, हम बस ये चेक कर रहे थे कि यार ठीक है कोई एलिमेंट प्रेजेंट होना चाहिए तभी पॉप करूंगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं पॉप वन की। दोबारा हमें पता है यार, हमें बस ये चेक करना है पॉप करने से पहले कि यार एटलीस्ट एक एलिमेंट तो प्रेजेंट हो तभी तो पॉप कर पाऊंगा। तो हमने कंडीशन लगाई कि if top one is greater than equal to zero, यानी एलिमेंट प्रेजेंट है, तो इस केस में पॉप कर देना भाई। तो अपने आंसर सेव करा लेते हैं, int answer equals to A R R of top one, फिर आपने डिक्रीमेंट कर दिया आपके टॉप को, ठीक है, टॉप वन को डिक्रीमेंट कर दिया। बेसिकली आपने क्या किया, मान लो कि आपने यहाँ पे तीन एलिमेंट पुश कर रखे थे, आपने इसको पॉप करना है, इसको पॉप करना है तो ये टॉप वन को हटा के यहाँ पे डालना पड़ेगा, बेसिकली डिक्रीमेंट करना पड़ेगा। तो वही हम लाइन नंबर फोर्टी थ्री पर कर रहे हैं, डिक्रीमेंट कर रहे हैं। तो हमने आंसर रिटर्न कर दिया, बढ़िया। एल्स में हमने क्या बोला कि रिटर्न माइनस वन, क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ है कि अगर आपका Stack एम्प्टी और पॉप करने के लिए बोला तो माइनस वन रिटर्न कर देना। सेम इसी प्रकार हम पॉप टू वाला करेंगे यार। पॉप टू के लिए कंडीशन क्या होगी, जैसे यहाँ पर आपका टॉप वन माइनस वन होता है एम्प्टी केस में, उसी में टॉप टू आपका साइज के इक्वल होता है एम्प्टी केस में सेकंड वाले Stack के लिए। तो हमने क्या बोला, if top two is less than size, तो इस केस में क्या करना, आंसर स्टोर करा लेना भाई। आंसर स्टोर करा लिया। टॉप टू को क्या करूँ, प्लस या माइनस, लेट्स से कि आपने चार एलिमेंट यहाँ पे इंसर्ट कर रखे हैं ऑलरेडी Stack टू के केस में, तो आपका टॉप टू यहाँ पे होगा। अगर मैं इसको पॉप कर देता हूँ तो टॉप टू को यहाँ से हट के यहाँ पे आना पड़ेगा। बेसिकली आप इंक्रीमेंट कर रहे हो ना, ये इंडेक्स अगर थ्री है तो ये फोर होता, तो आपने टॉप टू को इंक्रीमेंट करना है, कर दिया, आंसर रिटर्न कर दिया, रिटर्न माइनस कर दिया, बहुत बढ़िया। तो कोड हमने इस प्रकार यहाँ कंप्लीट कर लिया है, कोड हमने कंप्लीट कर लिया है। और मुझे नहीं लगता कि हमें यहाँ पे ये सी आउट स्टेटमेंट की नीड पड़ेगी, तो इसको हटा सकते हैं, इसको हटा सकते हैं भाई, और इसको यहाँ से हटा सकते हैं, कोई नीड नहीं। आपको समझाने के लिए बेसिकली मैं लिख रहा था ताकि आपको समझ में आ जाए चीज़ें, ठीक है। अब अगर मैं इसको रन करूँ तो क्या ही चलेगा, तो यहाँ पर ये कुछ गलती बता रहा है, ये कह रहा है सेमी कॉलन डाल दो, हमने डाल दिया भाई, और इसको चला के देखते हैं, करेक्ट आंसर आ गया। अब अगर मैं इसको सबमिट कर दूँ तो आंसर आएगा, आंसर आएगा, क्या कहते हो कमेंट सेक्शन बताना, आएगा कि नहीं आएगा? आना चाहिए वैसे तो यार, कितनी मेहनत से कोड लिखा है तो आ गया करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया। तो हमने क्या देखा, हमने यहाँ पर पुश वाले दोनों फंक्शन लिख दिए ओ वन में, पॉप वाले दोनों फंक्शन लिख दिए ओ वन के अंदर। कॉम्प्लेक्सिटी वाइज तो बहुत तगड़ा चल रहे हैं, और लॉजिक वाइज उन्होंने बहुत अच्छा लॉजिक क्रिएट किया, क्योंकि इस लॉजिक के द्वारा, इस लॉजिक के द्वारा हम स्पेस बहुत ऑप्टिमल तरीके से यूज कर रहे हैं। बाइक को इग्नोर करेंगे, स्पेस बहुत ऑप्टिमल तरीके से यूज कर रहे हैं। पहला तरीका ये हो सकता था कि मैं Stack वन को और Stack टू को दोनों को n by two n by two space दूं एरे में, यार अगर ये टोटल साइज एन है तो एन बाई टू जो है पहले वाले Stack को दे दो और एन बाई टू जो है वो सेकंड Stack को दे दो। बट वो बहुत बेकार तरीका है, उसमें स्पेस आप ढंग से यूटिलाइज नहीं कर रहे, स्पेस नॉट ऑप्टिमली यूटिलाइज्ड इस अप्रोच के अंदर, इसलिए हमने वो डिस्कस ही नहीं करी, घटिया चीज़ है वो। हमने क्या किया, हमने ये बोला भाई मैं लूंगा ये एरे, ठीक है, यहाँ से मेरा Stack वन चलेगा इस दिशा में और यहाँ से मेरा Stack टू चलेगा इस दिशा में, जिसको जितने एलिमेंट डालने हैं डालो, और एलिमेंट तब तक डलते रहेंगे जब तक एंटायर एरे जो है वो फिल नहीं हो जाता। तो इन शॉर्ट अब आप 2 Stacks को इंप्लीमेंट कर सकते हैं इन अ सिंगल एरे। आपको हमने सिखा दी अप्रोच, और कुछ भी नहीं है यार, पुश के लिए सिंपल लॉजिक, स्पेस अवेलेबल है तो इंसर्ट कर दे, पॉप के लिए क्या करना है, कोई एलिमेंट पड़ा हुआ है तो पॉप कर दे, सिंपल चीजें चल रही हैं, कुछ ही मुश्किल नहीं है यार ना। एक बार इसको खुद करेंगे, अगर किसी को समझ में नहीं आया तो वीडियो को रिपीट करके देखेंगे, चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी बहुत अच्छे से। तो इसमें इतना ही।
अगली वीडियो में हम मल्टीपल क्वेश्चन Stacks के करने वाले हैं, ठीक है। आज हमने कोई इजी लेवल नहीं उठाया भाई, मीडियम लिखा हुआ है यहाँ पे, देख लो तुम्हारे सामने। तो Stack का Introduction था ये, जहाँ पे आपने Stack के बारे में सीख लिया, ठीक है। एसटीएल को हमने पढ़ा यहाँ पे, उसके बाद Stack को इंप्लीमेंट करके देखा खुद से एरे का यूज करके, और फिर हमने Stack का ये वाला फंक्शन भी कर लिया। बढ़िया, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थोड़ा जोश दिखाएं कमेंट सेक्शन के अंदर, और लाइक भी मारें, सब्सक्राइब भी मारें। मैं 50 वीडियोस के बाद बोल रहा हूँ शायद ऐसे कि लाइक सब्सक्राइब के बारे में भूल जाता हूँ, ठीक है, तो कर दिया करो, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।